तो हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे। सो, आज की इस वीडियो में हम landscaping के क्वेश्चन पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे, ओके? क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का डाउट था कि सर landscaping का पेपर प्रोवाइड कर दीजिए, तो मैं आप लोगों को पेपर भी प्रोवाइड करूंगा, साथ ही साथ landscaping का पेपर किस टाइप का आता है वो भी आप लोग को दिखाऊंगा, ठीक है। सो वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं, ओके। ये जो हमारा landscaping का जो पेपर है ये हमारा 2024 में लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर है, ओके, एंड लेटेस्ट क्वेश्चन के माध्यम है, ठीक है। तो वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करेंगे। सो आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले landscaping में हमारा पहला जो सवाल आता है, तो ये जो पहला सवाल होता है इसमें आपको शॉर्ट नोट्स लिखने होते हैं। ये जो सवाल होते हैं इनमें से आपको दो दो नंबर के या फिर ढाई नंबर के क्वेश्चंस होते हैं, ओके, ढाई नंबर के क्वेश्चंस होते हैं। एक मिनट जस्ट बिट थोड़ा, हम्म, यानी कि ढाई नंबर के 2.5 मार्क्स के एक एक क्वेश्चंस होते हैं। चलिए देखते हैं। दिया है हमारा क्लिम्बस क्या होते हैं। सो क्लिम्बस का मतलब क्या है, ऐसे पौधे या फिर ऐसे, अ, लताएं, अ, या फिर ऐसे प्लांट्स जो, अ, जो जिनको सहारे की आवश्यकता पड़ती है, या फिर जो भूमि की सतहों से रेंगते हुए, अ, किसी, किसी पेड़ पर या फिर पौधे पर चढ़ते हैं, तो वो हमारे लताएं कहलाती हैं। लताएं का जो आकार होता है 50 सेंटीमीटर होता है, ओके, 50 सेंटीमीटर। सो आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा इंडोर गार्डनिंग। इंडोर गार्डनिंग का मतलब क्या होता है, छत पर गार्डन करना। क्या कहना है, छत पर गार्डन करना। तो इसको छत पर जब गार्डन जो लोग करते हैं ना, उसको हम क्या बोलते हैं, इंडोर गार्डनिंग बोलते हैं, ओके। अगला आता है हमारा वर्टिकल गार्डन। वर्टिकल गार्डन का मतलब क्या हो गया कि हम जिस गार्डन का उपयोग कर रहे हैं उस गार्डन में, उस गार्डन में हम, अ, जैसे हमारे क्लिम्बर्स हो गए, ठीक है, क्लिम्बर्स हो गए, एंड साथ ही साथ हमारे जितने भी एनुअल वाले प्लांट्स होते हैं उनका हम जब यूज कर देते हैं उसको हम वर्टिकल गार्डन कहते हैं, ओके। एंड नेक्स्ट हमारा आता है हमारा शरदकालीन एक वर्षीय पौधे। शरदकालीन एक वर्षीय पौधे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो शरदकालीन में यानी कि सर्दियों की ऋतु में पुष्प, पुष्पन के रूप में उगाए जाते हैं। यानी कहने का मतलब क्या है, कुछ ऐसे भी, अ, पुष्प हैं या फिर पुष्प वाले फ्लावर्स हैं, पौधे हैं जो शरदकालीन में उगाए जाते हैं। जैसे चमेली हो गया, जैसे चमेली हो गया, चंपा हो गया, चंपा हो गया, बेला हो गया। तो ये सब क्या हो गए, बेला हो गया, ये सब हमारे क्या है, विंटर सीजन के हमारे एनुअल्स हैं। अगला हमारा टोपोएरी। टोपोएरी का मतलब क्या होता है कि किसी भी प्लांट्स को, अ, गार्डन में से जो प्लांट्स होते हैं उन प्लांट्स में क्या करता है, उन प्लांट्स को एक आकार देना, जैसे, अ, हमारा जो, अ, मोर वाला आकार हो गया, ठीक है, मोर आकार, मोर आकार, ठीक है, मोर का आकार साइज देना। यानी कि देखा जाए तो जो टोपियरी हमारा होता है ये, इसका मतलब होता है शेप देना, प्लांट्स को एक अच्छा शेप देना, ओके।
सेक्शन ए में हम पहुँच गए हैं। सेक्शन ए में हमारा बहुत ही मोस्टली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेक्शन ए में से मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, आपको चार क्वेश्चन आपको बताऊँगा, चार क्वेश्चन में आपके दो से तीन क्वेश्चन आपके फंस जाएँगे, गारंटी है। ओके, देखिए सबसे पहले क्या दिया, what is, what is landscaping gardening. Landscaping gardening का मतलब क्या होता है कि किसी भी uh, भूभाग पर लैंडस्केप करके उस आकृति को, ठीक है, उस, uh, उस भूभाग को सजाना एंड उसकी आकृति को एंड उसकी संरचना को, स्ट्रक्चर को चेंज कर देना, जिससे उसका मार्केट का जो प्राइस है वो ज़्यादा बढ़ जाए, तो उसको लैंडस्केपिंग गार्डनिंग कहते हैं। एंड इसके में दिया गया वर्तमान काल में इसके महत्व का भी उल्लेख कीजिए, तो बहुत सारा इसका महत्व भी है, इसको आप लोग लिख लीजिएगा। एंड नेक्स्ट देखते हैं अगला हमारा what do you mean by formal garden. Formal garden क्या होता है, औपचारिक उद्यान क्या होते हैं। देखिए हमारा गार्डन जो होता है ना वो मेनली टू टाइप्स का होता है, फॉर्मल होता है, फॉर्मल होता है एंड इनफॉर्मल होता है, इनफॉर्मल होता है। तो देखिए फॉर्मल जो गार्डन होता है ये देखा जाए तो हमारा फॉर्मल तरीके से होता है, ठीक है। फॉर्मल मतलब कि जैसे हमारा ताजमहल हो गया, ताजमहल में जो गार्डन है वो फॉर्मल गार्डन में आता है, क्योंकि उसमें एक ऐसी मतलब स्ट्रक्चर होते हैं जो एक फॉर्मल तरीके से होती है, मतलब एक निश्चित रूप से होती है, कोई भी इधर उधर का पार्ट नहीं होता है, बल्कि एक ऐसा संरचना बनाया जाता है जिसमें वो गार्डन बेहतरीन बनता है। जबकि औपचारिक जो अनौपचारिक जो इनफॉर्मल जो गार्डन होते हैं, ये जो होते हैं ना, ये देखा जाए तो ये हमारे प्राकृतिक होते हैं, नेचुरल गार्डन होते हैं। ओके, जैसे डल झील हो गया एंड चाइनीज गार्डन हो गए, ये सब जो हमारे गार्डन्स है, जापानीज गार्डन हो गए, ये सब हमारे इनफॉर्मल गार्डन में आते हैं। ओके, आई होप जान गए होंगे। अगला आता है मुगल उद्यान की व्याख्या कीजिए। मुगल गार्डन का मतलब क्या है, वही जो ताजमहल जो है ना, ताजमहल में जो गार्डन है उसको मुगल गार्डन बोलते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला हमारा है what is the role of herbaceous border in ornamental garden, यानी कि हर्बेसियस जो बॉर्डर होते हैं इनका ऑर्नामेंटल बागवानी में इसका क्या रोल है। एंड हर्बेसियस बॉर्डर के लिए जो एक व, एक वर्षीय जो पौधे होते हैं उनका आप आ, उसका आप सूची दीजिए, यानी कि उसका लिस्ट देना है आपको। तो देखिए ज़्यादा कुछ आ, खास क्वेश्चंस नहीं है, इजी क्वेश्चंस है। हर्बेसियस बॉर्डर क्या होता है आपको पता होना चाहिए कि जो गार्डन्स होते हैं, ठीक है, जो गार्डन्स होते हैं उनके चारों तरफ जो चारों तरफ जो बॉर्डर्स होते हैं, जो बॉर्डर्स होते हैं चारों तरफ, देखिए जो चारों तरफ है, एक मिनट आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, या जस्ट वेट। देखिए मान लीजिए ये हमारा गार्डन हो गया, ठीक है, ये गार्डन, इसमें हमारे गार्डन्स की संरचना है एंड ये जो चारों तरफ है ना, जो चारों तरफ है ये वाला, ये हमारा बॉर्डर हो गया, इसी को हम हर्बेसियस बॉर्डर बोलते हैं।
चलिए हम आगे बढ़ते हैं, सेक्शन बी की तरफ आ गए हैं हम लोग। इसमें दिया गया what is lawn, mostly very very important. हरियाली क्या होता है? देखिए हरियाली का मतलब क्या होता है कि जो गार्डन्स होते हैं, गार्डन्स में जो लॉन होते हैं, आई I mean mean जो चद्दरें होती हैं हरी हरी टाइप की, या फिर जो घासों वाली जो चद्दरें होती है उसको लॉन बोलते हैं। हरियाली का महत्व है, इसकी उपयोगिता, घासों का वर्णन कीजिए, हरियाली को कैसे स्थापित करेंगे, आप हरियाली को कैसे स्टेबलाइज करेंगे, आप सीडलिंग के माध्यम से भी कर सकते हैं एंड कहीं से ला कर भी आप लॉन को लगा सकते हैं, तो ये सब भी है। चलिए ठीक है, ओके। अगला देखते हैं, इसमें से आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं, जैसे इनफॉर्मल टाइप्स ऑफ गार्डनिंग, तो अनौपचारिक शैली की जो स्टाइल्स हैं, ठीक है, गार्डन की जो अनौपचारिक जो शैली है उसके बारे में बताना है। अगला देखते हैं, अगला आपका आ गया कि creepers and its importance. Creepers क्या होते हैं? क्रीपर्स भी आपको पता होना चाहिए कि जो क्रीपर्स होते हैं ना, वो सेम आपके जो क्लिम्बर्स होते हैं उसके उसी प्रकार से होते हैं, बट जो क्रीपर्स होते हैं वो सीधे वर्टिकल रूप से ऊपर चढ़ते हैं एंड जो क्लिम्बर्स होते हैं वो नीचे पहले भूमि पर चढ़ते हैं। ओके, अगला हो गया वाटर गार्डन। वाटर गार्डन भी हमारे हो गए, जैसे हमारे जापानीज जो गार्डन्स हैं, या फिर वाटर गार्डन में जैसे हमारे डल झील की जो हमारी गार्डन्स होती हैं वो सब हमारी वाटर गार्डन्स की आती हैं। परगोला क्या है? तो परगोला मैं आपको बता दूँ, परगोला जो हमारा होता है वो जापानीज गार्डन में आपको मिलेगा। जो बीच में जो देखिए एक हमारा गार्डन हो गया, जो बीच में जो बीच में जो पानी वाला होता नहीं है, जो जिसमें पानियाँ गिरते हैं इधर उधर से फुहारे इधर से होते हैं, ठीक है, तो ये जो हमारा होता है ना ये परगोला होता है, ठीक है। अगला देखते हैं, पादप प्रवर्धन के सिद्धांत एवं अवधारणा का वर्णन कीजिए। ओके, अलंकृत पादपों पादपों में इसकी संभावना का भी उल्लेख कीजिए। अगला देखते हैं, write the answer of the following, निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। एड्ज एंड हेज, एड्ज क्या का मतलब क्या होता है कि किनारा, किनारे का मतलब क्या होता है कि जिसे देखा जाए तो दीवार, दीवार को हम किनारा बोल सकते हैं। जबकि बाड़ जो होता है ना वो कांटेदार दीवार, कांटेदार यानी जिसमें कांटा लगा दिया जाए या फिर ऐसे चीज़ का इस्तेमाल कर दी, ऐसे ऐसे मेटल का इस्तेमाल कर दिया जाए जिससे कोई भी पशु अंदर ना हल सके, उसको हम बाड़ बोलेंगे, फिर हेज बोलेंगे। अगला देखते हैं, रूप उद्यान की महत्वपूर्ण संरचनाएं के बारे में बताना है। तो रूप का मतलब भी होता है आपका जो टेरेस गार्डनिंग होता है ना, टेरेस गार्डनिंग, इसको मतलब होता है रूफ गार्डनिंग, ठीक है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, धन्यवाद।